लीवर की सफाई करने का इससे सस्ता और आसान उपाय कोई आपको बता ही नहीं सकता। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है Roganusar में एक बहुत ही खास और बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ है। जी हाँ दोस्तों, लीवर को डिटॉक्स करने से पहले इस बात को समझना जरूरी है कि शरीर को इसकी ज़रूरत कब पड़ती है। थोड़ा सा काम करते ही थकान महसूस होना, स्किन का रंग बदलना, बार बार एलर्जी होना, छाती में जलन, भोजन शरीर को न लगना जैसी प्रॉब्लम्स अगर शरीर में दिखती है तो कहा जाता है कि लीवर सही तरीके से काम नहीं कर रहा है। जी हाँ दोस्तों, ठीक उसी प्रकार जैसे kidney हमारे शरीर के लिए इंपॉर्टेंट होता है, इसी प्रकार लीवर भी हमारे शरीर के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। लेकिन अगर kidney में कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो हमारे शरीर पर तुरंत लक्षण दिखने लगते हैं, हमारे पेशाब में कलर बदलने लगता है या फिर हमारे पेट में दर्द होता है। दोस्तों, kidney हमारे शरीर का एक ऐसा अंग होता है जो हमारे शरीर को फिल्टर की तरह काम करता है। ठीक उसी प्रकार आप लीवर का भी ध्यान ठीक सेम सेम रखें, क्योंकि हमारे शरीर में दोनों ही अंग बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। इसलिए अगर आप लीवर को साफ रखने की चीज़ों को खाते हैं तो इससे kidney भी आपकी स्वस्थ रहेगी। दोनों को स्वस्थ रखने के लिए आप एक ही चीज़ का उपयोग कर सकते हैं। आयुर्वेद के मुताबिक हर व्यक्ति के लिए शौच जाने का सर्वोत्तम समय तड़के पाँच बजे से लेकर छः बजे तक होता है। दरअसल इस समय हमारे शरीर में वायु का प्रवाह तेज होता है, जो मल को बाहर निकालने के लिए आवश्यक होता है। ऐसा समय जो मल त्यागने के लिए अत्यंत सुलभ रूप से होता है। इसलिए हमारी शरीर में सभी चीज़ों की प्रक्रिया को समय से जरूर करना चाहिए। लेकिन अगर आप इन चीज़ों का सेवन करते हैं तो आपका शरीर स्वस्थ रहेगा, लीवर हमेशा आपका साफ रहेगा। लेकिन इसे जानने के लिए आपको वीडियो पूरी देखनी होगी, क्योंकि हम नहीं चाहते कि आपसे कोई भी खास जानकारी छूटे। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें।
दोस्तों, हमारे वीडियो को लाइक करना ना भूलें, इससे हमारा मोटिवेशन अप होता है। साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबाने के साथ ही ऑल नोटिफिकेशन को ज़रूर ऑन कर लें, ताकि जब भी मैं नए वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको आपके मोबाइल पर मिल जाए। इसके लिए ऑल नोटिफिकेशन को ज़रूर सेलेक्ट करें।
नंबर एक, दोस्तों अंगूर किसी को भी पसंद होता है, बच्चे भी हों या फिर बड़े, सभी को अंगूर बहुत ही पसंद होता है। हरा, काला, लाल अंगूर में कई तरह के न्यूट्रिएंट्स, पोषक तत्व होते हैं जो शरीर को अलग अलग तरह से लाभ पहुंचाते हैं। लाल और काला अंगूर खाने से लीवर को स्वस्थ रखा जा सकता है और साथ ही साथ इससे kidney भी स्वस्थ रहती है। नंबर दो, दोस्तों चुकंदर में आयरन, सोडियम, पोटेशियम, फास्फोरस पर्याप्त मात्रा में होते हैं, जिसके कारण यह शरीर को स्वस्थ बनाए रखने में मदद करता है। चुकंदर रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने का कार्य करता है। नंबर तीन, जिन लोगों को लीवर से संबंधित कोई भी बीमारी हो उन्हें केले का सेवन जरूर करना चाहिए। आप चाहें तो डॉक्टर से भी लीवर रोग या लीवर को स्वस्थ रखने के लिए किन फलों का सेवन करना चाहिए इसके बारे में सलाह ले सकते हैं। फैटी लीवर होने पर पेट में दर्द होता है, इस स्थिति में भोजन को पचाने में काफ़ी दिक्कत होती है। ऐसे में लोगों को हल्का सूपा पचाए भोजन लेना चाहिए। केला हल्का होता है, इसमें मौजूद पोषक तत्व लीवर को हेल्दी रखते हैं। केला खाने से पाचन क्रिया दुरुस्त रहती है। नंबर चार, जी हाँ दोस्तों, पानी का सेवन शरीर में अतिरिक्त विषाक्त पदार्थों को बाहर निकालने में मदद करता है। जब आपका शरीर अच्छी तरह से हाइड्रेट होता है तो यह न केवल लीवर को काम करने में मदद करता है, बल्कि यह आपके शरीर के सभी अंगों और कोशिकाओं को भी मदद करता है। नंबर पाँच, दोस्तों भारतीय घरों में खाने में हल्दी का इस्तेमाल न हो ऐसा असंभव है। हल्दी स्वास्थ्य के लिए काफ़ी फायदेमंद मानी जाती है। जिन लोगों को लीवर से संबंधित समस्या होती है उन्हें प्रतिदिन हल्दी का पानी पीने की सलाह दी जाती है। हल्दी का पानी शरीर में एंजाइम को बूस्ट करने का काम करता है। इसे खाने के साथ साथ पेट के अंदर गए टॉक्सिन्स को बाहर निकालने में भी मदद मिलती है।